आज हम बालू माफियाओं की पोल खोलने वाले हैं।
का रेट बा बालू के? बालू के रेट? जीवधारा। जीवधारा बासठ कथी बोलत हाँ हाँ कैसे रेट बा?
बासठ
अ, कहाँ से आवता बालू
कोई के ह
अब क्या हुआ कि हमने कुछ सवाल बालू माफियाओं से पूछ लिया, तो बालू माफियाओं ने इस पे क्या जवाब दिया, अब जरा सुनिए गौर से। जब overload ट्रक था उनका, जब उनसे हमने सवाल किया तो पता है उन्होंने देहाती भाषा में क्या कहा? overload है, शहर में देखिएगा तब कहिए ना, सबके देके ना आवल जाला, ए लेखा ना, ए लेखा ना, कुछ ना। 3000 एक जिला में और 3000 पासिंग खाली होला, ऐसे बोलते हैं बिहार के बालू माफिया। देखिए,
हाँ, overload है, पूरा overload है, शहर में देखिए तब कहिए।
overload पूरा हाँ
हाँ हाँ
पकड़ता नहीं है
पकड़ पकड़ कर लेगा
ना, कुल सबके दे के आवल जाला।
आई जियो
हाँ, ये लगा ना हाँ कुछ ना।
दे दिया जाला कुछ ना, चंदा चंदा पानी हाँ
तीन हजार एगो जिला में तीन हजार, एगो जिला में तीन हजार, एगो जिला में तीन हजार।
वाह बाप
मतलब 3000 में पूरा थाना।
हम्म, पासिंग खाली होला।
वाह
कैसे रेट उट कुछ लगाई ना कि।
कहनी है यहाँ का हम हम कहनी आठ आना कम कर दे हम, ये बात तो कहनी हम।
आठ न।
सब बिका गेलै।
सुशासन की सरकार में अफसर और बालू माफियाओं की बल्ले बल्ले है। जी हां, होगा भी क्यों नहीं। अवैध धंधे में माफिया से लेकर पुलिस भी मिली हुई है। जी हां, बालू खनन के अवैध में पुलिस और बालू माफिया आपस में सांठगांठ की हुई है। अवैध खनन में अब तक 50 से भी ज्यादा अधिकारियों पर कार्रवाई हुई है, लेकिन फिर भी अवैध खनन जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है। जी हां, सैकड़ों ट्रेलर overload बालू और उसके बाद लदे ट्रक एक जिले से दूसरे जिले में खुलेआम जा रहा है, यानी कि सैकड़ों बालू और फिर मिट्टी लदे जो ट्रक है, ट्रैक्टर हैं, एक जिले से दूसरे जिले में लगातार जा रहा है, वो भी खुलेआम जा रहा है। और यह सब थाना और खनन विभाग की मिलीभगत से यह हो रहा है। लेकिन थाना से लेकर, जी हाँ, थाना से लेकर खनन विभाग के अधिकारी इस खेल से अनजान बने हुए हैं। पूर्वी चंपारण जिला खनन पदाधिकारी राहुल कुमार, अब जरा इस वीडियो को देखिएगा। जी हाँ, पूर्वी चंपारण का यह वीडियो है और आपको हम दिखाने जा रहे हैं। तो खनन पदाधिकारी राहुल कुमार जी इस वीडियो को देखिएगा तब कहिएगा कि आप तो कहते हैं कि खनन विभाग और माफिया मिला हुआ नहीं है, लेकिन यह वीडियो देखकर शायद आपकी नींद खुल जाए और आप नींद से जाग जाएं, क्योंकि बालू माफिया खुलेआम मिट्टी काटकर, बालू काटकर एक जिले से दूसरे जिले में सप्लाई कर देते हैं, वो भी खुलेआम। हमने जब पूछा कि बालू लदा ट्रक है हमारे पास पहुंचा आइए, और बीच में अगर पुलिस पकड़ लिया, क्योंकि आपका जो ट्रक है वो overload है और बीच में अगर पुलिस पकड़ लिया तो फिर तो हमको दिक्कत हो जाएगी। तो पता है क्या कहते हैं, अरे कुछ नहीं होगा, ये सब हमारा है, ये हमारा है, हम सब देख लेंगे। अब ये हमारा रिस्क है, कोई दिक्कत नहीं है, रिस्क हमारा है कि हम आपके पास कैसे पहुंचाएं, बालू overload है या नहीं है उसकी कोई दिक्कत नहीं है। ये रिस्क बालू माफियाओं ने अपने पर ले लिया और कहा कि ये टेंशन नहीं लीजिए, हम पहुंचा देंगे, क्या दिक्कत है, रिस्क हमारा है।
overload ऐसा ना हो कि लेके जाऊं गाड़ी और पकड़ ले।
नहीं, रिस्क हमारा है, हम्म, रिस्क हमारा है, आपका द्वार पर हम लोग पहुंच जाएंगे।
रिस्क है ना आपका।
जीवधारा।
तो इन लोग का ना रिस्क आपको
हाँ, तब आप आपका थोड़ा है रिस्क है।
थोड़े उससे रिस्क।
हम्म।
ये लोग अपना जगह पे।
तो देखिए वक्त है अभी भी, जाग जाइए थाना प्रभारी और खनन विकास पदाधिकारी जिला के, और आपको हम हमेशा याद दिलाते रहेंगे कि आपको अगर चैन से सोना है तो आप जाग जाइए, क्योंकि लगातार बालू माफियाओं पर कार्रवाई भी की जा रही है, लेकिन अभी भी खुलेआम अवैध धंधे बालू की बिक्री हो रही है जिले में। तो लगातार पूर्वी चंपारण जिले से आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और बिहार के अन्य जिले में भी हम जाएंगे और वहां भी समस्या आपको दिखाएंगे कि क्या समस्या है। लेकिन एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पूर्वी चंपारण जिले से कि लगातार जिला खनन पदाधिकारी जो हैं लगातार कार्रवाई भी कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी ऐसा मामला सामने आ रहा है कि पुलिस और खनन विभाग की मिली भगत से बालू माफिया खुलेआम अपना कारोबार चला रहे हैं।